Namaskar Doston, महाराष्ट्र में किसकी सरकार बनेगी, महाराष्ट्र में कौन सत्ता का सरताज बनेगा, 23 नवंबर की तारीख किसके नाम होगी, इन तमाम सवालों के जवाब तलाशने की कोशिश लंबे वक्त से पत्रकार कर रहे हैं, महाराष्ट्र को समझने वाले राजनीतिक विश्लेषक कर रहे हैं। और अब जब महाराष्ट्र में 20 नवंबर को वोट डाले जाएंगे तो उससे पहले एक सर्वे सामने आया है। ये सर्वे किसका है, सर्वे में क्या मिल रहा है, क्या हो रहा है, ये सब आपको बताऊंगा। महाराष्ट्र का सर्वे है ये, ये सर्वे लोकपोल ने किया है और इस सर्वे में क्या-क्या खास है वो सब आपको बताऊंगा। किसकी सरकार बनेगी, किसको कितने प्रतिशत वोट शेयर मिलता नजर आ रहा है, कितनी सीटें किसके हिस्से में जा रही हैं। तो चलिए दोस्तों सर्वे की शुरुआत करते हैं। लेकिन आपको सीटें बताने से पहले, आपको वोट प्रतिशत बताने से पहले एक फैक्ट फाइंडिंग है जो इस सर्वे के बाद सामने आई है। लोकपोल ने जो सर्वे की फैक्ट फाइंडिंग बताई है कि उसने सर्वे में क्या-क्या देखा। हर विधानसभा में तकरीबन 300 लोगों से सैंपल सर्वे लिए गए, बातचीत की गई, सवाल पूछे गए और उसके बाद क्या निकला। पहली लाइन भारतीय जनता पार्टी को टेंशन देने वाली है, ध्रुवीकरण की राजनीति से बीजेपी को नुकसान। महाराष्ट्र में बटोगे तो कटोगे जैसे नारे और ध्रुवीकरण करने की कोशिश, राजनीति में हिंदू मुसलमान करने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी को महाराष्ट्र में नुकसान कर सकती है। इसके साथ साथ रोजगार, महिला सुरक्षा, महंगाई लोगों के लिए बड़े मुद्दे हैं, यानी महाराष्ट्र के लोग इन मुद्दों पर वोट डालते हुए नजर आ रहे हैं, उनके लिए ये मुद्दे जरूरी हैं। एंटी इनकम्बेंसी से बीजेपी को बड़े नुकसान के संकेत, शिवसेना को तोड़ देना, एनसीपी को तोड़ देना, उसके बाद एक जोड़-तोड़ की सरकार बना लेना, इसके बाद एक ऐसी एंटी इनकम्बेंसी बनी है जो महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी का नुकसान करती हुई नजर आ रही है। बीजेपी का कितना बड़ा नुकसान होगा ये तो 23 नवंबर को पता चलेगा, लेकिन सर्वे ये कहता है कि बीजेपी को इससे नुकसान जरूर होगा। फडणवीस के मुकाबले शिंदे ज्यादा लोकप्रिय। देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, बीजेपी भी उनको मुख्यमंत्री बनाना चाहती है, लेकिन यह सर्वे ये बताता है कि देवेंद्र फडणवीस के प्रति लोगों में नाराजगी है, जबकि एकनाथ शिंदे पॉपुलर नेता हैं महायुति के। मराठा वोटर्स अघाड़ी के साथ ओबीसी बट रहे। एक इस सर्वे में तस्वीर निकल कर आई कि जो मराठा वोटर्स हैं, यानी जो मराठवाड़ा की बेल्ट है, जो मराठी भाषा बोलने वाले लोग हैं, जो मराठी मानुस हैं, वो महाविकास अघाड़ी के साथ उद्धव ठाकरे, शरद पवार, राहुल गांधी के साथ जाते हुए नजर आ रहे हैं, जबकि ओबीसी में बंटवारा हो रहा है। ओबीसी बट रहे हैं, दोनों को मिल रहे हैं, महाविकास अघाड़ी में भी जा रहे हैं, महायुति में भी जा रहे हैं। अब इसका असर कितना होगा और किस पर पड़ेगा यह भी 23 नवंबर को पता चलेगा। महाराष्ट्र वर्सेस गुजरात बना इमोशनल फैक्टर। दोस्तों, राहुल गांधी हो, उद्धव ठाकरे हो, शरद पवार हो, कोई भी नेता हो, महाविकास अघाड़ी के हर नेता ने महाराष्ट्र बनाम गुजरात लॉबी का मैसेज देने की पूरी पूरी कोशिश की। राहुल गांधी ने भी अपने भाषणों में यह मुद्दा उठाया कि जो रोजगार, जो प्रोजेक्ट्स महाराष्ट्र में होने चाहिए थे वो आखिर गुजरात क्यों भेज दिए गए, और अब इस फैक्टर का, इस मुद्दे का असर महाराष्ट्र के चुनाव में भी दिख सकता है। यह भी एक बड़ी बात। दलित वोटर्स बड़े पैमाने पर महाविकास अघाड़ी के साथ। संविधान का मुद्दा एक बार फिर महाराष्ट्र में बड़ा होता जा रहा है और दलित वोटर्स महाविकास अघाड़ी के साथ जाते नजर आ सकते हैं। सबसे बड़ी पार्टी बन सकती है कांग्रेस। महाराष्ट्र के चुनाव में सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस बन सकती है। कांग्रेस यहां गेम चेंजर हो सकती है, या यूं कह लीजिए बड़े भाई की भूमिका में हो सकती है कांग्रेस। अजीत पवार की वजह से महायुति को नुकसान। शुरुआत से यह बात आरएसएस भी कहता रहा है, फडणवीस ने भी कह दिया कि अजीत पवार को साथ लेने का फायदा नहीं हुआ, और अब यह सर्वे बताता है कि अजीत पवार को अपने साथ लेने का नुकसान बीजेपी को उठाना पड़ सकता है। तो दोस्तों, अब मैं आपको ले चलता हूं उस तस्वीर की तरफ जिसका इंतजार आपको भी है। आप ये जानना जरूर चाहते होंगे कि आखिर महाराष्ट्र में किस गठबंधन को कितनी सीटें मिल रही हैं, तो वो तस्वीर आपके सामने। सर्वे में किसकी सरकार, लोकपोल का सर्वे, महाराष्ट्र चुनाव 2024, महायुति, महाविकास अघाड़ी और अन्य सीटें देखिए। महायुति को 115 से 128 सीटें, जबकि वोट शेयर 37 से 40 फीसदी। महाविकास अघाड़ी को एक सौ इक्यावन से एक सौ बासठ। बहुमत का आंकड़ा, बहुमत का आंकड़ा क्या कहता है? 145, यह है बहुमत का आंकड़ा। टोटल सीट्स कितनी है? टोटल सीट्स है 288, यानी कि एक सौ इक्यावन से एक सौ बासठ सीटें महाविकास अघाड़ी को मिल सकती हैं और महाविकास अघाड़ी महाराष्ट्र में सरकार बना सकता है। वोट शेयर की अगर बात करूं, 43 से 46 फीसदी का वोट शेयर, यानी मोटे तौर पर 5 फीसदी का अंतर दोनों के वोट शेयर में नजर आ रहा है। अन्य के खाते में 5 से 14 सीटें जा सकती हैं, जबकि वोट शेयर 16 से 19 फीसदी का रह सकता है। यानी महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी महायुति के मुकाबले मजबूत स्थिति में है और उसकी सीटें एक सौ इक्यावन से एक सौ बासठ के करीब रह सकती हैं या इसके इर्द गिर्द रह सकती हैं, और महायुति को सिर्फ 115 से 128 सीटें। ये लोकपोल का सर्वे कहता है। लोकपोल के सर्वे में यह बात है कि महाराष्ट्र में mva यानी कि महाराष्ट्र विकास अघाड़ी महायुति के मुकाबले मजबूत है और उसका वोट शेयर भी महायुति से ज्यादा है। तो दोस्तों, ये जो तमाम बातें आपको बताई इस लोकपोल सर्वे की जो तस्वीर निकल करके आ रही है, इसमें महाराष्ट्र में 23 नवंबर को महायुति को बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। ये लोकपोल का सर्वे है। लोकपोल के मुताबिक महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी आगे है और महायुति अभी बहुत पीछे चल रहा है।